नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV पर। मैं हूं मनोज वर्मा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Mudda Aapka। आज हम बात करेंगे संसद के बजट सत्र 2023 की। संसद का बजट सत्र 31 जनवरी 2023 से शुरू हो रहा है। यह सत्र दो चरणों में चलेगा। इस दौरान छियासठ दिनों में 27 बैठकें होंगी। 14 फरवरी से 12 मार्च तक अवकाश रहेगा। मंगलवार को 11 बजे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण के साथ सत्र की शुरुआत होगी। इसके उपरांत वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण सदन में आर्थिक सर्वे पेश करेंगी। सरकार ने सोमवार को बजट सत्र से पहले विभिन्न विषयों पर आम राय बनाने के लिए राजनीतिक दलों के नेताओं की एक सर्वदलीय बैठक बुलाई थी। सर्वदलीय बैठक में विभिन्न दलों के 37 नेताओं ने हिस्सा लिया। विपक्षी दल संसद सत्र के दौरान महंगाई, बेरोजगारी, अर्थव्यवस्था और चीन जैसे मुद्दों पर चर्चा चाहते हैं। केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा कि सर्वदलीय बैठक में जिन दलों ने जो मांग की है उस मांग पर सरकार चर्चा करने के लिए हर तरह से तैयार है, लेकिन बजट की दृष्टि से यह सत्र बजट के लिए खासा महत्वपूर्ण है। राष्ट्रपति के अभिभाषण और बजट पर खासी चर्चा देखने को मिलेगी। इसलिए लोकसभा चुनाव 2024 से पहले मोदी सरकार का ये आखिरी पूर्णकालिक बजट है। लिहाजा Mudda Aapka में बजट सत्र पे चर्चा करेंगे। चर्चा करने के लिए खास मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं। बीजेपी सांसद ठाकुर जुगल सिंह जी हमारे साथ इस समय मौजूद हैं। जुगल सिंह जी, आपका स्वागत है Sansad TV पर। साथ ही हमारे साथ लोकसभा में बीएसपी के सांसद श्याम सिंह यादव जी जुड़े हुए हैं। श्याम जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है Sansad TV पर। और वरिष्ठ पत्रकार राकेश शुक्ला जी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। राकेश जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और राकेश जी, शुरुआत मैं आपसे करूंगा क्योंकि संसद का बजट सत्र जाहिर तौर पे खासा महत्वपूर्ण होता है देश की अर्थव्यवस्था के लिहाज से, संसद सत्र के लिहाज से। इस सत्र को आप कैसे देख रहे हैं, क्योंकि 2024 से पहले मोदी सरकार का ये अंतिम पूर्णकालिक बजट होगा, आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, ये बजट पे दो वर्ग का खास नज़र रहने वाली है। एक उच्च वर्ग जिसको अपन इंडस्ट्री कहते हैं, एक निम्न वर्ग जिसे हम असंगठित क्षेत्र का वर्ग कह सकते हैं। हम मजदूर वर्ग या श्रमिक वर्ग नहीं कहेंगे, बल्कि असंगठित क्षेत्र का वर्ग कहेंगे। इन दोनों वर्गों को इस बजट से बहुत सारी उम्मीदें हैं। कारण उसका ये है कि कोरोना काल का जो दो साल का पीरियड था, उस पीरियड से निकलने के बाद इंडस्ट्री अब थोड़ा-थोड़ा रन कर रही है। तो निश्चित तौर पे वो चाहेंगे कि मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र में और तमाम दूसरी तरह के जो क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों में उनकी व्यापकता यानी विस्तार को लेकर सरकार की क्या योजना है और सरकार इस पर कितना लचीलापन लाने जा रही है। दूसरा जो असंगठित क्षेत्र का वर्ग है, उस असंगठित क्षेत्र के वर्ग की ये उम्मीदें हैं कि सरकार अब ये जो कोरोना का पीरियड बीत गया है उसके बाद बाजार को लेकर क्या सोच रही है और खासकर उस वर्ग को लेकर क्या सोच रही है जिसको लेकर सरकार ने श्रम में जयते का नारा दिया था।
जी। जी।
तो इस लिहाज से देखिए तो ये बजट हम तो ये कहते हैं देश के 130 करोड़ नागरिकों के लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन मेरे हिसाब से इस दो वर्ग की खास नज़रें और खास उम्मीदें इस बजट में रहने वाली हैं।
जाहिर सी बात है, बजट के लिहाज से ये संसद का सत्र खासा महत्वपूर्ण है, लेकिन विपक्ष के पास तमाम मुद्दे हैं जो इस सत्र में वो उठाना चाहता है। सर्वदलीय बैठक के बाद केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी जी ने क्या कहा, आइए वो सुनते हैं।
बजट पर चर्चा होगा और उसके बाद रेसेस होगा और मार्च 13 से फिर से हमारा सदन फिर से बैठेगा और, और फाइनेंस बिल इसके बारे में चर्चा होगा। तो आज इसके लिए हमने ऑल पार्टी मीटिंग बुलाया था। इस मीटिंग में 27 पार्टी पार्टी पार्टिसिपेट किया, 27 पार्टी से 37 लीडर्स पार्टिसिपेट किया है। बहुत अच्छे माहौल में चर्चा हुआ है। कई डिमांड उन्होंने रखा, तो सरकार की तरफ से हमने तो कहा है, तो लास्ट टाइम भी हमने चर्चा की थी जो शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन के बारे में पूछ उनका मांग था अपोजिशन का, और लास्ट टाइम भी जो विंटर सत्र अभी चला उसमें भी हमने शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन, दो शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन और सप्लीमेंट्री डिमांड्स ऑन ग्रांट्स पे ऊपर अपोजिशन के साथ चर्चा करके ही 12-13 घंटा हमने चर्चा की थी। उसमें सब विषय आ सकते हैं। अप्रोप्रिएशन बिल था, यही हमने उधर भी क्लैरिफिकेशन दिया है, इधर भी हम क्लैरिफिकेशन देने का कोशिश कर रहे हैं और ऐसे ही इस बार भी हम चर्चा के लिए तैयार हैं।
जी बिल्कुल, सरकार ने एक बार फिर से कहा है कि वो विपक्ष के हर मुद्दे पे चर्चा के लिए तैयार है, लेकिन राष्ट्रपति जी का अभिभाषण और बजट साथ ही आर्थिक सर्वे ये महत्वपूर्ण कार्य है। जुगल जी, आप कैसे देखते हैं, चूंकि बजट सत्र केवल देश की अर्थव्यवस्था के लिहाज से नहीं, अगर आर्थिक सर्वे की मैं बात करूं तो देश की आर्थिक स्थिति क्या है उसका भी एक तरह से हमें दृश्य देखने को उसमें मिलता है कि क्या हाल है। आप कैसे देखते हैं इस सत्र को?
देखिए, पहली बात तो ये है कि आज जिस तरह विश्व जो हालात से गुजर रहा है, हमने देखा है कि कोविड की वैश्विक महामारी के अंदर भी पूरे वर्ल्ड में किस तरह का जो अभी माहौल बना हुआ है, साथ में रशिया यूक्रेन का युद्ध वगैरह आप देखते हैं कि वो भी एक चल रहा है। उसके हिसाब से माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की जो सोच है और निर्मला जी जिस तरह उनको हैंडल करके इनका ये पांचवा बजट होगा, जो वो जो उनकी जो शख्सियत है और जिस तरह वो मेरे ख्याल से कि आम जनता जो है, मेरे जो कलीग थे उन्होंने बहुत अच्छी बात बताई कि आम जनता से जुड़ा हुआ, हालांकि 130-35 करोड़ की हमारी जनता है, उससे जुड़ा हुआ ही बजट रहेगा, पर आने वाले वक्त में जो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की जो सोच है कि भाई 5 ट्रिलियन हमारी इकोनॉमी जाए, तो उसी कदम को आगे बढ़ाते हुए वो एक अच्छा सा बजट, और जिस तरह आज की तारीख में हम देखते हैं कि नॉर्मली पहले तो क्या था कि बजट आने से पहले लोग बहुत सारे उसके पूरे प्लानिंग करते थे, पर आज की तारीख में नॉर्मली एक ऐसा नहीं है, लोगों को एक भरोसा, एक विश्वास है कि मोदी जी जो करेंगे वो अच्छा ही करेंगे।
जी,
और कल ही जो निर्मला जी, मतलब जब निर्मला जी सेशन के अंदर ये बजट उनका प्रस्तुत करेगी, तब आप देखिएगा कि पूरे देश के अंदर एक मैसेज बहुत ही अच्छा जाएगा।
जी बिल्कुल, 31 जनवरी को आर्थिक सर्वे पेश करेंगी और 1 फरवरी को देश का बजट पेश किया जाएगा। श्याम सिंह जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं, क्योंकि बजट सत्र है, जाहिर तौर पे विपक्ष के पास भी तमाम मुद्दे हैं, लेकिन बजट से आपको क्या उम्मीदें हैं, आप कैसे इस सत्र को देखते हैं?
देखिए मनोज जी, ये आखिरी पूर्णकालिक बजट है, लेकिन 9 राज्यों में चुनाव होने हैं, तो हमेशा सरकार जो भी अपना काम करती है, खजाना खोलती है, वो चुनाव की दृष्टि से ही खोलती है।
जी।
उनके लिए चुनाव सबसे महत्वपूर्ण है। जनता उतनी महत्वपूर्ण नहीं है, चाहे जो भी कहें। ये मेरा ख्याल है कि ये जो इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा है, हर मद में ये बढ़ाने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो देखने के लिए होगा।
जी।
अगर इन्फ्लेशन घटा करके देखेंगे तो किसी भी मद में सरकार के पास इतना पैसा नहीं रह गया है कि किसी भी मद में ज्यादा बढ़ा दे। वो इन्फ्लेशन का जो परसेंटेज है करीब करीब उससे थोड़ा प्लस माइनस ही वो बढ़ा पाएगी, क्योंकि हम रोज पढ़ते हैं कि इस क्वार्टर में जीएसटी का कलेक्शन रिकॉर्ड हुआ, इसमें कलेक्शन रिकॉर्ड हुआ, लेकिन जो फिस्कल डेफिसिट है वो कम नहीं हो रही है मनोज जी सरकार की।
जी। जी।
दूसरी चीज ये मैं कहना चाहता हूं कि सरकार को अपने बजट में सबसे ज्यादा हमारी डिफेंस सर्विसेज के ऊपर ध्यान देना चाहिए। सरकार दावे बहुत करती है, लेकिन मैं सरकार को घेरना नहीं चाहता, लेकिन एक हकीकत हकीकत बयान करना चाहता हूं कि आर्मी के साथ साथ पैरामिलिट्री फोर्सेज भी हैं, बीएसएफ है, सीआरपीएफ है, आईटीबीपी है, जो कि कठिन परिस्थितियों में माइनस टेम्परेचर में काम करते हैं।
जी।
और मैंने अपनी आंखों से देखा है, इसको वेरीफाई किया है कि उनके पास मॉडर्न शूज भी नहीं है, जूते भी नहीं है।
जी।
आजकल अभी जो वो जूते पहन रहे हैं उसमें अगर पानी बरस जाता है और स्नो हो जाती है तो उनके जूते में पानी घुसता है। सरकार अभी तक उनके जूते का भी इंतजाम नहीं कर पाई है, ये मैं आपसे बहुत एलानिया कहना चाहता हूं।
जी, म, मैं
तो जो भी है, लोग बहुत ठंड में बहुत मुश्किल से दुश्मन का सामना कर रहे हैं।
जी बिल्कुल।
सबसे पहले सरकार को एक बार दिल खोल करके वो सशस्त्र सेनाओं के लिए कुछ कर देना चाहिए, केवल उनके साथ जा।
जी बिल्कुल। आपने एक महत्वपूर्ण, श्याम जी, आपने एक महत्वपूर्ण मुद्दा उठाया है रक्षा को लेकर, रक्षा के बजट को लेकर एक महत्वपूर्ण मुद्दा उठाया है। जुगल जी, आप कैसे देखते हैं, क्योंकि रक्षा के क्षेत्र में अगर हम बात सरकार की करें तो सरकार का दावा यह रहा है कि जितना अच्छा काम इस सरकार के काल कार्यकाल में सेनाओं के लिए किया गया है, देश की सीमाओं के लिए, सुरक्षा के लिए किया गया है, उससे पहले कम ही देखने को मिला है। आप कैसे देखते हैं जो श्याम सिंह जी सवाल उठा रहे हैं, जो मुद्दा उठा रहे हैं?
पहले तो श्याम जी की बात का पहले मैं बताऊंगा कि उन्होंने जो बात बताई कि हम पॉलिटिकली और जहां इलेक्शन होता है उसको ध्यान में रख के ही करते हैं, ऐसा नहीं है। क्योंकि पिछले साल ही आप देखा होगा कि यूपी का इलेक्शन हुआ, बंगाल का हुआ, पंजाब का हुआ, गुजरात का हुआ, हिमाचल का हुआ, कहीं भी हम लोगों ने कोई ऐसी चीज़ या तो कोई ऐसी लुभानी कोई जाहिरात वगैरह नहीं की। बात रही सुरक्षा की, तो हम कटिबद्ध है। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की जो सोच है, मैं हालांकि मैं गुजरात से आता हूँ, मैं आपको मनोज जी बताऊंगा कि पुराने ज़माने के अंदर जो हमारी बॉर्डर भी गुजरात का एक पाकिस्तान से सिटक है, और वहाँ पे वो लोग पैदल भी आते थे, ऊँट से भी आते थे, और पूरा जिस तरह का वो हमारी जो सुरक्षा नहीं रहती थी।
जी।
आज की तारीख के अंदर काफ़ी जगह पे मैं वैसे कई जगह पे ऐसी बॉर्डर पे भी जा चुका हूँ, और जिस तरह माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी देश को और हमारे जो सैनिक वीर, जो जवान वीर है, उनके लिए जो उन्होंने प्राधान्य दिया है कि आज की तारीख में अंदर उन्होंने डीआरडी के माध्यम से हमारी लोकल टू वोकल जो हमारी प्रोडक्ट वो बना के और हमारे आर्मी के जो नौजवान युवान हैं, आपने 26 जनवरी को भी देखा होगा कि हमारी महिलाओं भी पार्टिसिपेट होकर आज आगे बढ़ रही है।
जी।
और उसके लिए जो प्रधानमंत्री सोच रहे हैं कि भाई हमें किस तरह इनकी सुरक्षा की जाए और वो सुरक्षा आज की तारीख में दे रहे हैं। ये पॉलिटिकली बात करने से मैं सोच रहा हूँ कि बजट पे बात करें तो अच्छी बात है। और आने वाले आप वक्त में देखेंगे कि हमारे जो जितने भी जवान वीर जहाँ जहाँ है उनके लिए तो आगे की प्रधानमंत्री की सोच ही एक अलग है। अभी आपने देखा होगा कि पूरे हमारे जितने भी आइलैंड है उनके परमवीर चक्र जिनको मिला है उनके नाम से रखा गया है। तो ये पॉलिटिकली बात छोड़ के पूरा बजट पे हम फोकस करें तो बहुत अच्छी बात है।
जी, लेकिन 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 दो बातें बहुत महत्वपूर्ण श्याम जी ने उठाई हैं। एक बात महंगाई की है, महंगाई का मुद्दा भी देश के सामने है, इस पहलू को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, महंगाई की बात ये हमारे, मैंने पहले ही मेरी मैंने बताया कि जिस तरह पूरे विश्व की एक वैश्विक महामारी की जो कोविड की महामारी आज तो अच्छा है कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी है, अगर कोई और प्रधानमंत्री होता और किसी और पार्टी का होता तो क्या हाल होता। और जिस तरह वैश्विक महामारी, वैसे महंगाई बढ़ती किससे है? तेल के दामों से और उससे। हमारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो डिसीजन आज की तारीख में रशिया और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, फिर भी हम सबसे कम दामों में तेल कहीं से ला सके तो रशिया से ला ला सके।
जी।
और दूसरी कंट्रियों को आप देखिए वो उनका कि क्या हाल है। तो ये मैं मानता हूं कि महंगाई हम लोगों ने कंट्रोल की है और भारतीय जनता पार्टी और माननीय प्रधानमंत्री उससे कटिबद्ध है।
राकेश जी, श्याम जी ने जो सवाल उठाया, जो मुद्दा उठाया कि चुनावी साल है, नौ राज्यों में चुनाव होने हैं, चौबीस में आम चुनाव होने हैं, इस लिहाज से बजट पे चुनाव की छाया रह सकती है। महंगाई का मुद्दा उन्होंने उठाया, बेरोजगारी की बात भी उन्होंने कही, रक्षा के क्षेत्र में क्या खामियां हैं उसका मुद्दा भी श्याम जी ने उठाया। इन पहलुओं को आप कैसे देखते हैं?
सबसे पहले तो हम ये कहना चाहेंगे कि बजट और चुनाव अब दोनों का आपस में कोई तालमेल नहीं रहा, क्योंकि कोई भी राज्य में जहां चुनाव होता है विधानसभा का, वो बजट देख के वोट नहीं करता। वो राज्य सरकार के कामकाज और केंद्र सरकार की जो योजनाएं हैं उसका सीधा सीधा लाभ वो देखता है और उसके हिसाब से वोटिंग करता है।
जी।
तो आज की डेट में यदि आप बजट में उसको बहुत अच्छी चीज़ें, लोक लुभावन चीज़ें दे देंगे और उसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगा तो लोग अब उस तरह की चीज़ें नहीं देखते, लोग उस पर वोट कर रहे हैं जो उनके सामने रिजल्ट आ चुका है। तो मुझे नहीं लगता कि इस इस बजट का आने वाले विधानसभा चुनावों को लेकर कोई तारतम्य होगा, क्योंकि बजट जो होता है वो राष्ट्र के लिए होता है, राज्यव्यापी बजट नहीं होता कभी भी। कि किसी राज्य को पहले होता था कि जब चुनावी राज्य हुआ करते थे तो रेल बजट में उस राज्य में ट्रेनें खूब चला दी जाती थी, तो पता चला कि वो चुनावी बजट हो गया।
जी।
लेकिन अब ऐसी कोई स्थितियाँ नहीं है। अब इन्वेस्टमेंट को लेके आप देखेंगे तो इसलिए भी नहीं कह सकते कि बजट का असर पड़ेगा, क्योंकि हर राज्य इन्वेस्टमेंट को लेके अपने अपने हिसाब की सारी पॉलिसी लेके चलता है और अपने इन्वेस्टर खोजता है। तो बजट को चुनाव से जोड़ना मुझे लगता है कि ऐसा ठीक नहीं होगा, नंबर एक। नंबर दो, जब आप बेरोजगारी की बात करते हैं तो आज हमारे देश में, मैं एक दिन आंकड़ा देख रहा था, तो हमारे देश से हर साल पंद्रह लाख इंजीनियर विदेशों में नौकरी करने जाते हैं, पैंतीस लाख इंजीनियर तैयार होते हैं, करीब 20 से 25 लाख डॉक्टर तैयार होते हैं, MBBS Ukraine, Nepal, Bangladesh, Russia, इन सभी जगह से लोग एमबीबीएस करके आते हैं भारत में। और जब वो परीक्षा देते हैं, मतलब यहाँ पे एमबीबीएस करने के बाद प्रैक्टिस की जब वो परीक्षा देते हैं तो उसमें आपको पता है उनका जी, ए, मतलब पास होने का परसेंटेज क्या है। जो भारत में एमबीबीएस किया हुआ लड़का परीक्षा देता है उसका परसेंटेज छः से सात होता है पास होने का, और जो बाहर से पढ़ के आता है एमबीबीएस और जो परीक्षा देता है तो उसका एक परसेंट होता है पास होने का। तो आप सोचिए कि रोजगार का एक स्थितियाँ ये हैं। दूसरा, रोजगार के लिए हमारा एक व्यापक क्षेत्र फैला हुआ है, लेकिन हमारा मन जो है और हमारा सम्मान ये कहीं ना कहीं आड़े आता है रोजगार के लिए। मैं कभी भी छोटे काम करने से परहेज करूंगा। फिर एक रोजगार को लेकर एक बड़ा उदाहरण आप उत्तर प्रदेश में देखिए कि चपरासी के लिए जगह निकलती है और उसमें एमबीए, पीएचडी ये लड़के भरते, क्यों भरते हैं भाई?
जी।
यदि आपके अंदर योग्यता है तो आपको चपरासी का आवेदन करने की जरूरत नहीं है। एमबीए के लिए बहुत बड़ा स्केल खुला हुआ है, प्राइवेट सेक्टर बहुत सारे हैं, और पीएचडी वालों के लिए तो रिसर्च के लिए इतने फाउंडेशन बने हुए हैं कि कहीं भी बैठ के आप रिसर्च का काम कर सकते हैं।
जी। जी।
मैं तीसरी बात खत्म कर दूं, जहां तक डिफेंस की बात है तो मैं ये बात बिल्कुल, मैं क्या पूरे देश की जनता कहती है कि 2014 के बाद भारत की आंतरिक और बाहरी सुरक्षा मजबूत हुई है और देश की जनता को इस पे विश्वास हुआ है। इसके लिए आप इजराइल और फ्रांस के साथ जो रक्षा समझौते हुए हैं उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते।
आ, जी बिल्कुल। आ, शा, श्याम सिंह जी, मेरा एक सवाल आपसे है, क्योंकि आपने विपक्षी दल के तौर पे तमाम मुद्दे उठाए, सर्वदलीय बैठक में भी जो विपक्षी दल आज शामिल हुए थे उन्होंने तमाम मुद्दे उठाए, किसी एक मुद्दे पे विपक्षी दल एकजुट हैं?
इन्होंने
क्योंकि पिछले सस जी
देखिए अभी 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 तो एक मिनट में मैं जल्दी जल्दी जो इन्होंने कहा है वन लाइनर जवाब देना चाहता हूं।
जी।
ये पहली बात जो कहा है कि बजट और चुनाव का कोई कोरिलेशन नहीं है, ये एकदम सरासर गलत है, ये आइडियलिज्म है। ऐसा होना चाहिए लेकिन ऐसा होता नहीं है। उठा के देखिए, गुजरात के चुनाव के पहले, यूपी चुनाव के पहले और स्टेट के चुनाव के बदले कितना पैसा रिलीज किया सेंट्रल गवर्नमेंट में। दूसरी बात, जो विदेशों में बच्चों के जाने की बात कर रहे हैं उनकी संख्या लगातार बढ़ रही है। क्या अपनी सरकार ने कुछ किया कि उनका आउटफ्लो रोका जाए? कुछ कुछ ऐसा नहीं किया।
तो ये दो चीज उन्होंने कहा है, उसका मैं जवाब देना चाहता हूं।
जी।
तीसरी चीज जो कह रहे हैं कि चपरासी के लिए एमए भी आवेदन करता है, जब आप एमए के लोगों के लिए नौकरी नहीं निकालोगे, खोलोगे, तो वो कहाँ जाएगा?
नहीं नहीं श्याम जी माफ करिएगा, श्याम जी, श्याम जी मैं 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 बाहर जाने की बात इसलिए कर रहा हूं बच्चों का क्योंकि योग्यता की बात है, रोजगार और योग्यता के लिए बच्चे विदेश में जा रहे हैं। योग्य बच्चों की विदेशों में पूछ है।
मरने से अच्छा है कि वो चपरासी की नौकरी करके कुछ पैसा कमा ले। आज अनएम्प्लॉयमेंट रेट, बेरोजगारी की दर सेवन परसेंट और एट पॉइंट समथिंग है, जो कि कभी नहीं रही है हिंदुस्तान के इतिहास में। तो जब तक आप इन सब चीजों को नहीं करेंगे तब तक कैसे देश आगे बढ़ेगा भाई?
जी।
आप आइडियलिज्म की बात, आदर्शवादता की बात केवल न करिए, प्रैक्टिकल की बात करिए। जो हो रहा है, जो किया जा रहा है, उसकी बात मैं करना चाहता हूं, उसके उस मुद्दे पर मैं बात करना चाहता हूं।
जी। जी।
जहां तक सशस्त्र सेनाओं की बात है, तो पहले इस गवर्नमेंट से पहले वो चप्पल पहन के थोड़ी न चलते थे। हर सरकार लगातार उनके लिए लगातार कुछ न कुछ कर रही है। वे देश आजाद होने के बाद उनके पास क्या सुख सुविधाएं थी, क्या इक्विपमेंट थे, उसमें लगातार बढ़ोतरी हो रही है। ऐसा नहीं है कि 2014 में आकर के एकाएक वो प्रेम जागा है सरकार का तो उनके लिए सब कुछ मुहैया निछावर कर दिया। मैं अभी भी इस बात को बहुत जोर देके कहना चाहता हूं कि पैरामिलिट्री फोर्सेस के पास, पूरे फोर्सेस के पास जूते तक नहीं है ठीक से, जो जूते होना
नहीं।
देखिए, ये पॉलिटिकली
चाहिए। चाहे तो सरकार जांच कर ले
जी।
इनको
इसकी, और जांच
आ, जी।
एक ही बात सुई
क्या,
श्याम
अटकी
सरकार को
जी, श्याम
है।
सब मालूम है,
जी,
श्याम श्याम जी, आप कभी बॉर्डर पे गए हैं?
वो जांच क्या करेगी, उससे मुंह मोड़ने की जरूरत नहीं है। मैं दावे के साथ कहना चाहता हूं, और अगर चाहे तो मेरे साथ जहां जहां मैं गया हूं, मैं जाता हूं, देखता हूं, मेरे साथ जांच करने के लिए किसी को भेज दें।
श्याम जी, जुगल जी क्या कह रहे हैं? जुगल जी इसका जवाब देना चाहते हैं। जी श्याम जी, आपका, आपका जी, आपका एक मत हो सकता है कि जो आप कह रहे हैं, लेकिन जुगल जी उससे सहमत नहीं है और मुझे लगता है देश देख रहा है कि रक्षा के क्षेत्र पे देश कैसे मजबूत हुआ है।
मैं अपने इस दावे पर पूरी तरह से कायम हूं अभी भी।
क्या कहना है आपका जुगल जी?
देखिए, जिस तरह श्याम जी का एक ही जगह पे सुई अटकी हुई है, मैं कहूँगा कि आपने अभी बाहर, अभी बॉर्डर पे गए नहीं है। आप बॉर्डर पे जाके देखिए, हमारे जो जवान वीर है उनसे मिलिए। यहाँ टीवी पे बैठ के आप जो बात कर रहे हैं, मोरल मत डाउन कीजिएगा, ये उनको मोटिवेशन का काम कीजिएगा।
नहीं नहीं, हम, हम, हम उनका मोरल कतई नहीं डाउन करते, हम उनका मोरल कतई डाउन नहीं करते।
हम, हम जो जिस तरह के आप बूट की बात कर रहे हैं, उनके जो जिस तरह मैं हमारे यहाँ पे डीआरडी की उनकी उपलब्धियों की वजह से हम लोग आज पूरे इंडिया में हमारी लोकल टू वोकल जो चीजें बना रहे हैं।
वो, वो जितने आपके हैं उतने ही मेरे हैं सशस्त्र सेनाएं, लेकिन आप ये कहकर चलते हैं कि वो मेरे हैं।
अरे 26 जनवरी को अपना आपने देखा होगा, आप शायद आए नहीं हैं, वहां पे टैंक भी हम बनाने लग गए हैं, हवाई जहाज हम बनाने लग गए हैं।
देखिए, हमारे, हमारे आपके बीच में यही फर्क है कि डिफेंस सर्विसेज सबकी है, जितनी आपकी है उतनी मेरी है, लेकिन आप कहते हैं कि वो मेरी है।
आज की तारीख के अंदर हमारा जो भारत का जो मान सम्मान जो बढ़ा हुआ है वो आप उसको देखिए। ये जानबूझ के आज देखिए हमारी जो बच्चियां है वो पूरे कैमल ऊंट पे आज माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी
यही मतभेद है हमारा आपका, यही मतभेद है। हम, हम उनका मोरल नहीं डाउन करते, हम आपके ऊपर तोहमत
जी
जी ने मन की बात के अंदर भी उनको मोटिवेशन किया।
लगाते हैं कि आप क्लेम बहुत कुछ
जी,
आप बॉर्डर की जो आपकी
करते हैं, दिखाते हैं, फोटो
मुझे
पुरानी जो, जो बातें
खिंचवाते हैं,
जी जुगल जी, श्याम जी, जुगल जी, श्याम जी, मुझे मुझे लगता है कि रक्षा का मुद्दा बहुत महत्वपूर्ण है और ये पूरा देश देख रहा है कि सरकार रक्षा के मोर्चे पर किस मुस्तैदी के साथ अपना खजाना भी पिछले कुछ सालों में खोला है।
हैं वो लेके आते हैं आपके।
देश की रक्षा जो अर्थव्यवस्था है और जो आत्मनिर्भर भारत है उसकी झलक भी हमें रक्षा के क्षेत्र में देखने को मिली है। बहरहाल राजनीतिक दल हैं, चुनाव का समय भी है, आरोप लग सकते हैं, लेकिन मेरा एक सवाल राकेश जी, क्योंकि इस सरकार का एक दावा रहा है कि इस सरकार ने गांव गरीब किसान के लिए, विकास के लिए आर्थिक दृष्टि से बहुत कुछ किया है, क्या आपको लगता है इस बजट में भी फोकस गांव गरीब किसान होगा, मध्यम क्लास होगा?
देखिए, आप क्रमबद्ध तरीके से देखिए तो पहले आप गांव में जाएं तो गांव में आप देखिए कि देश के मैक्सिमम गांवों तक बिजली पहुंच चुकी है, देश के मैक्सिमम गांवों तक आपके इंटरनेट पहुंच चुका है। तो गांव के विकास के लिए ये दो चीज़ें महत्वपूर्ण मानी जा सकती हैं। विकास के और बहुत सारे मापदंड होते हैं, बहुत सारे विस्तार योजनाएं होती हैं और पंचायती राज व्यवस्था की मजबूती के चलते गांव विकसित हो रहे हैं। एक तो हो गया गांव का, अब आप गरीब पे आइए। कौन सा देश है जो अपने देश के नागरिकों को दोनों टाइम के भोजन की मुफ्त व्यवस्था करता हो? भारत सरकार ने किया है। 80 करोड़ लोगों को पिछले दो साल से दोनों टाइम का भोजन करा रही है। गरीबों का विषय आ गया। अब आप किसानों में आ जाइए। किसानों का निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की तरफ से कहा गया था कि 2022 तक हम किसानों की आमदनी दोगुना कर देंगे, लेकिन बीच का जो दो साल का पीरियड आया कोरोना का, उस कोरोना पीरियड में किसानों की आमदनी बढ़ाने का वो पुरजोर तरीके से काम नहीं हो सका जैसा होना चाहिए। उसके लिए उन्होंने किसानों को सम्मान निधि दी। ठीक है, वो सम्मान निधि बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन नौ दस हज़ार रुपए रुपए जो साल में किसान को मिल रहा है, वो राशि को यदि आप निम्न वर्ग के किसान को देखिए, यानी छोटे काश्तकार जो दो एकड़ ढाई एकड़ का काश्तकार है, उसके लिए वो दस हज़ार रुपये बहुत मायने रखता है खाद और बीज के हिसाब से। तो आपका ये किसानों वाला हो गया।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। एक मुद्दा और महत्वपूर्ण है जुगल जी, खासतौर से स्वास्थ्य की अगर मैं बात करूं, क्योंकि कोरोना संक्रमण के बाद जाहिर तौर पर स्वास्थ्य के बजट में भी बढ़ोतरी हुई, लेकिन शिक्षा और स्वास्थ्य और साथ में जो इंफ्रास्ट्रक्चर की हम बात करते हैं उसको आप कैसे देखते हैं इस पहलू को?
देखिए, जिस तरह आपने बहुत अच्छी बात बताई कि हमारी चिकित्सा पे माननीय प्रधानमंत्री हमारी दोनों तरफ बैलेंस कर रहे हैं। आपने देखा होगा कि अगर कोविड की वैक्सीनेशन, जो वैक्सीन इंडिया ने नहीं बनाई होती, अगर हम विदेश से लाते और कई हमारे ऑपोजिशन वाले जैसे जिस तरह उस टाइम भी फाइज़र करके कंपनी आपने देखा होगा कि यूएस की कंपनी जो है वो फाइज़र कंपनी को प्रमोट करने के लिए यहाँ के भी और कई सारे हमारे ऑपोजिशन वाले प्रेशर कर रहे थे, फिर भी माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी रहे कि भी मुझे हमारी लोकल टू वोकल यहाँ की जो वैक्सीन है कोविशील्ड वही प्रमोट करनी और वही की आज की तारीख में अंदर वर्ल्ड का, मैं मानता हूं कि दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन का काम किसी ने किया है तो वो भारत की सरकार ने किया है, नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया है। ये बहुत बड़ी उपलब्धि की बात है। ठीक है, वो अपोजिशन है तो अपोजिशन की बात करते रहेंगे। इसके साथ साथ शिक्षा की बात आपने बताई तो शिक्षा में भी मैं बोलता हूं कि देखिए नई नीति लाई गई। आज आपको डॉक्टर बनना है तो आप यहाँ लोकल लैंग्वेज में डॉक्टर बन सकते हैं, नहीं कि आपको वहाँ की इंग्लिश में ही पढ़ना है और इंग्लिश में ही आप डॉक्टर बने। तो शिक्षा पद्धति में भी किस तरह बदलाव लाया जाए। आ, हाल ही में थोड़े दिन पहले आपने देखा होगा कि 27 तारीख को परीक्षा पे चर्चा, जो हमारा न्यू जनरेशन है वो डरा कैसे, और वो रहता था कि कॉम्प्लिकेटेड में रहता था कि भी मैं अगर एग्ज़ाम देने जाता हूँ तो मेरे उनको उसको फील होता है, डर डर सा रहता था। पर प्रधान एक ऐसे प्रधानमंत्री है कि वो खुद गए और वो पूरे भारत के हमारे जो बच्चे हैं उनको मोटिवेशन किया कि भाई आपको परीक्षा से डरना नहीं है, आपको परीक्षा को उत्सव की तरह एंजॉय करना है, उसके परीक्षा तो आती रहेगी जाती रहेगी। तो शिक्षा में काफ़ी सारे बदलाव आज की तारीख में नहीं, आने वाले वक्त में भी आप देखेंगे कि हमारे बच्चे जो है यहाँ पे भारत देश का नाम रोशन करने वाले हैं।
जी।
इस उसी तरह कई सारे वैज्ञानिक भी बनने वाले हैं। ये पुराने ज़माने की जो बात और वो ये जो पुरानी जो बात कर रहे हैं, आज नए देखेंगे तो नए हमारे वैज्ञानिक बनेंगे, कुछ और भी हमारे बच्चे आगे बढ़ने वाले हैं।
जी बिल्कुल, अनुसंधान का मुद्दा भी है। जी आप कुछ कहना चाहते हैं?
मैं ये कह रहा था कि देश की शिक्षा और स्वास्थ्य व्यवस्था में सुधार तब होगी जब केंद्र और राज्य सरकार दोनों मिल के पूरे मन स्थिति के साथ काम करेंगे। आईआईटी और आईआईएम खोलना अच्छा है, लेकिन देश के प्राथमिक विद्यालय और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों का हाल आप देखिए तो आप पाएंगे कि जब आपका नींव ही कमज़ोर होगी तो आईआईटी और आईआईएम जाने वाले बच्चों की स्थितियां क्या होंगी। तो इसलिए मेरा मानना है कि इसके लिए केंद्र और राज्य को राजनीतिक सोच से बाहर हटकर सामाजिक सोच रखते हुए इस दिशा में काम करना चाहिए।
जी। आ, जी बिल्कुल राकेश जी, देश की जनता भी बहुत उम्मीद लगाई है इस बजट से, क्योंकि मुद्दा देश के बजट का है। बहरहाल विपक्ष के पास भी तमाम मुद्दे हैं और सरकार के पास भी एक कामकाज की लंबी सूची है। जाहिर तौर पे संसद का बजट सत्र खासा रोचक रहने वाला है। खास तौर से अगर मैं बजट की बात करूं तो बजट में टेक्नोलॉजी की दृष्टि से वंदे भारत ट्रेन या दूसरी अगर बात की जाए अर्थव्यवस्था के लिहाज से तो कई महत्वपूर्ण घोषणाएं सरकार कर सकती है, वित्त मंत्री कर सकती हैं। बहरहाल इस कार्यक्रम में इतना ही। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।